नमस्कार, हर हर महादेव, स्वागत है आप सबका अपने platform private teacher dot com पे। आ, मैं लाइव आना चाह रही थी बट बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं यहाँ पे। देखिए दोनों सिस्टम मेरे ख़राब पड़े हुए हैं, सो मुझे फ़ोन में कोई ना कोई जुगाड़ ढूंढ के लाइव आना पड़ा। और कल मैं लाइव गई तो जब मैंने उस स्क्रीन रिकॉर्डिंग को देखा तो वहाँ पे बहुत ही अजीब सा आया था, तो मेरा लाइव आना पूरा वो वेस्ट गया। तो मैंने कहा मैं एटलीस्ट आपकी क्विज़ करा देती हूँ। तो ये जो हमारी क्विज़ है ये अभी रिसेंटली मैंने जो एक चैप्टर आपका लिया था जो कि जीन पियाजे के कॉन्सेप्ट पे था, तो उन्हीं सारे कॉन्सेप्ट पे बेस हमारे ये क्वेश्चन हैं। तो पहला जो क्वेश्चन आपका है वो कह रहा है स्कीमा का मतलब क्या होता है। तो देखिए मैंने आपको पहले ही बताया था कि स्कीमा का जो मतलब होता है, यानी कि जब बच्चा किसी भी चीज़ को सीखता है तो बच्चा जब सीखता है तो वो बिल्डिंग ब्लॉक्स बनाता है अपने उन सीखने की प्रक्रिया पर, यानी कि बच्चे ने जो कुछ भी पहली बार देखा उसका उसके दिमाग पे एक इमेज बन जाती है। तो यहाँ पे पूछ रहा है जो ऑप्शंस दिए हुए हैं, पहला है खंडन विधि, ठीक है, दूसरा है अधिगम विधि, तीसरा है लंबे समय के याददाश्त में सूचना संगठित पैकेट्स का एकत्रित होना, और तीसरा है शारीरिक प्रतिवाद क्रिया। तो देखिए अगर हम एलिमिनेशन प्रोसेस से करते हैं तो जो हमारा पहला वाला है स्कीमा का मतलब होता है, तो मैंने आपको समझा दिया है कि स्कीमा का मतलब क्या होता है, बिल्डिंग ब्लॉक्स बनाना, यानी कि आप अपने याददाश्त में कुछ सूचनाओं के पैकेट्स को एकत्रित करते रहोगे। तो खंडन क्रिया विधि तो ऑब्वियस सी बात है गलत होगी क्योंकि यहाँ पे हम ब्लॉक्स बना रहे हैं, लर्निंग टेक्निक्स कतई नहीं आएंगी। ये जो आपका तीसरा वाला ऑप्शन है, लंबे समय के याददाश्त में सूचना संगठित पैकेट्स का एकत्र करना, यानी कि organise packets of the information stored in long term memory. तो इस प्रश्न का राइट आंसर आपका सी चला जाएगा। देखिए एक नॉर्मल क्वेश्चन भी स्कीमा के बारे में पूछ सकता है और इस तरह से घुमा कर भी पूछ सकता है। तो हम यहाँ पे सारे आपके जो भी आ, क्या कहते हैं एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे उन सारे क्वेश्चंस को हम लेकर चलते रहेंगे। हम बहुत इजी क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे, हम मीडिएटर क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे और हम टफ क्वेश्चंस भी लेकर चलते रहेंगे। चलिए मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वो ये कह रहा है कि पियाजे के सिद्धांत के अनुसार अनुकूलन किन दो चीज़ों या प्रक्रियाओं में समाहित रहता है। तो अगर हम बात करें जो हमारे पियाजे साहब थे, उन्होंने जो एडेप्टेशन का प्रोसेस बताया था, उन्होंने बताया था कि जो एडेप्टेशन होती है वो किन दो चीज़ों से मिलकर बनी होती है, वो आपके दो चीज़ों से मिलकर बनी होती है, that is known as assimilation, और दूसरा क्या होता है अकोमोडेशन, यानी कि बच्चा अपने पुराने ज्ञान में नए ज्ञान को जोड़ता है और अपने ज्ञान को संशोधित करता है। तो इस तरह से अगर हम इसके ऑप्शंस को देखें हमारे पास ऑप्शंस क्या दिए हुए हैं। तो यहाँ पे आप एलिमिनेशन प्रोसेस से भी कर सकते हो और अगर आपको याद है तो आप उस पर भी देख सकते हो। तो पहला वाला ही ऑप्शन यहाँ पे हमारा कह रहा है अकोमोडेशन एंड एलिमिनेशन, दूसरा वाला आंसर कह रहा है संतुलित एवं संगठन, तीसरा कह रहा है समायोजन एवं संतुलीकरण, समावेशन और संगठन। यहाँ पे इंग्लिश में अगर हम देखें तो equilibration and organisation, accommodation and equilibration, assimilation and organisation. तो अभी अभी हमने यहाँ पे देखा <clears throat> जो <clears throat> सॉरी एडेप्टेशन का जो प्रोसेस होता है उसमें अकोमोडेशन एंड एलिमिनेशन होता है। तो चलिए यहाँ पे अगर हम अपने एलिमिनेशन प्रोसेस में जाते हैं तो इक्विब्रेशन यानी कि एडेप्टेशन के प्रोसेस के बाद आती है, तो ये वाला ऑप्शन आपका गलत चला जाएगा। यहाँ पे भी इक्विब्रेशन है तो ये भी गलत चला जाएगा। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन है तो ऑर्गेनाइजेशन की कोई बात हुई नहीं थी तो ये भी गलत चला जाएगा। और इस प्रश्न का जो राइट उत्तर जाएगा वो आपका जाएगा समायोजन एवं समावेशन। तो जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार अनुकूलन दो मूल प्रक्रियाओं को समाहित करता है, वो है समायोजन एवं समावेशन यानी कि अकोमोडेशन एंड एसिमिलेशन। चलिए हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है, आइए हम देखते हैं। तो हमारा जो नया क्वेश्चन है वो ये कह रहा है कि पियाजे के सिद्धांत में वह प्रक्रिया जिसमें बच्चा नए अनुभव का बोध करने के लिए स्कीमा को रूपांतरित एवं संशोधित करता है। यहाँ पे रूपांतरित और संशोधित ऑलरेडी यहाँ पे देखो मार्क है। तो रूपांतरित और संशोधित करने का मतलब क्या हुआ, मॉडिफिकेशन, यानी कि बच्चे ने जो कुछ भी सीखा बच्चे ने उसमें चेंज किया, मॉडिफिकेशन करना यानी कि परिवर्तन करना। और मैंने आपको पहले अभी जस्ट इससे पहले वाले स्लाइड में बताया है कि जहाँ पे बच्चा एडेप्टेशन की जो प्रोसेस होती है तो उसमें दो आपके प्रक्रियाएं मूल होती हैं जो कि आपकी कहलाती हैं, एक एसिमिलेशन, दूसरा अकोमोडेशन। तो एसिमिलेशन में बच्चा नए ज्ञान को सीखता है, नए ज्ञान को सीखता है और पुराने ज्ञान के साथ में जोड़ता है। और जो अकोमोडेशन का प्रोसेस होता है वहाँ पे बच्चा क्या करता है, वहाँ पे बच्चा अपने ज्ञान में संशोधन करता है। क्या करता है बच्चा, अपने ज्ञान में संशोधन करता है। तो जहाँ पे बच्चा संशोधन करेगा वहाँ पे आपका अकोमोडेशन कहलाएगा। और देखते हैं हमारे पास कौन-कौन सा ऑप्शन दिए हुए हैं। तो पहला ऑप्शन है अनुकूलन एसिमिलेशन, दूसरा है समायोजन, तीसरा है संरक्षण और केंद्र। तो जाहिर सी बात है अभी ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर जाएगा वो जाएगा आपका अकोमोडेशन। ठीक है, तो चलिए आइए हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। और जो हमारा नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है, क्या पूछता है नया प्रश्न, चलिए आइए हम देख लेते हैं हमारे नए प्रश्न को भी।
बहुत मुश्किल से मैंने ये एक मुझे तरीका मिला है रिकॉर्डिंग का और मैं करने की कोशिश कर रही हूँ। देखिए मैं कितना सफल होती हूँ। ये वीडियो रिकॉर्ड होने के बाद कितना सही जाता है ये तो वक्त ही बताएगा क्या होगा क्या नहीं होगा। तो चलिए हम नए प्रश्न की तरफ हमारे आते हैं और जो हमारा नया प्रश्न है वो कह रहा है कि जीन पियाजे के अनुसार यद्यपि कोई वस्तु नहीं दिखाई दे रही है फिर भी वो अस्तित्व में है। कोई वस्तु नहीं दिखाई दे रही है फिर भी वो अस्तित्व में है, तो ये कौन सी अवस्था कहलाती है? तो जब हमने पढ़ा था तो मैंने आपको बताया था कि एक ऑब्जेक्ट परमानेंस वाली एक आपकी व्यवस्था होती है। <clears throat> उस ऑब्जेक्ट परमानेंस में क्या होता है कि कोई भी चीज़ जो बच्चे के सामने नहीं होती है उसके बाद भी बच्चा उस चीज़ को ढूंढता है। कोई भी चीज़ जो बच्चे के सामने नहीं होती है बच्चा उसमें ढूंढता है। और जाहिर सी बात है ये जो ऑब्जेक्ट परमानेंस वाली आपकी स्टेज होती है वो कौन सी स्टेज होती है? अगर मैं आपको याद दिलाने की कोशिश करूँ तो देखो सेंसरी मोटर वाली तो ऐसी स्कीम होती है कि जहाँ पे जो आपका बच्चा है वो चीज़ों के पीछे भागता है और अपने सेंस का यूज़ करता है। पर सबसे पहले वाली जो स्टेज है सेंसरी मोटर वाली, उसी में ऑब्जेक्ट परमानेंस के बारे में बात करी गई थी और गोल डायरेक्टेड बिहेवियर के बारे में बात करी गई थी। ये जो आपका दो होता है, एक आपका कहलाता है हमारा ऑब्जेक्ट परमानेंस, एक हमारी क्या कहलाती है, एक हमारी होती है ऑब्जेक्ट परमानेंस और दूसरा होता है गोल ओरिएंटेड बिहेवियर, यानी कि बच्चा यहाँ पे किसी वस्तु के पीछे भागता है। तो ये अब हमारे इस एक्सप्लेनेशन से ही क्लियर हो गया है कि हमारी जो पहले वाली अवस्था है जिसको हम बोलते हैं सेंसरी मोटर वाली अवस्था, वो इस प्रश्न का राइट आंसर जाएगी। और बाकी अगर हम देखें प्री ऑपरेशनल, तो प्री ऑपरेशनल में बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाता है, बाकी इन सारी अवस्थाओं में बच्चा बड़ा हो जाता है। कोई चीज़ सामने नहीं है फिर भी वो सामने है, ऐसा वाला अस्तित्व आपका यही होता है सेंसरी मोटर वाला। तो सेंसरी मोटर वाले में बच्चा आपका रहता है कौन सी अवस्था में? सेंसरी मोटर वाले में बच्चा आपका रहता है ऑब्जेक्ट परमानेंस वाली अवस्था में, वहाँ पे चीज़ें सामने ना होते हुए भी उसको दिखाई पड़ती हैं। चलिए आइए हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन सामने हमारे आ चुका है। तो हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कहता है, आइए हम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार बच्चा उत्क्रमणीय सोच की क्षमता को विकसित नहीं कर सकता है। उत्क्रमणीय सोच की अगर मैं बात करूं आपके, तो उत्क्रमणीय सोच का मतलब ये हो गया ना कि जहाँ पे बच्चे के अंदर ये वाली भावना होती है कि बच्चा ये समझ नहीं सकता है कि बर्फ़ से पानी और पानी से बर्फ़ बनता है, ये वाला जो प्रोसेस होता है जहाँ पे बच्चा इरिवर्सिबिलिटी के प्रोसेस को नहीं समझ सकता है। तो देखिए जो आपकी सेकंड वाली एज बताई गई थी, जो आपकी सेकंड वाली एज बताई गई थी उसमें बताया गया था कि ये सारी आपकी कमी वाली एज होती है, मतलब यहाँ पे बच्चे को हर चीज़ की कमी होती है, उसे उसके ज्ञान की कमी होती है, उसे नॉलेज की कमी होती है। तो जो ये आपकी कमी वाली स्टेज होती है ना, वो आपकी होती है आ, कौन सी स्टेज होती है, वो आपकी प्री ऑपरेशन वाली स्टेज होती है। तो संवेदी वाले में तो जाहिर सी बात है बच्चा अपने सेंसरी ऑर्गन से करेगा, तो ये इसका रॉन्ग आंसर जाएगा। कॉन्क्रीट में बच्चा चीज़ों को देख के समझने लगता है, उसके अंदर तर्क विचार आ जाता है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। फॉर्मल तो जाहिर सी बात है सबसे ऊपर निकल गया, जहाँ पे बच्चा चीज़ों के सामने ना होते हुए भी अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर अपने प्रॉब्लम को सॉल्व करने लगता है। तो यहाँ पे जो इसका राइट आंसर जाएगा वो जाएगा हमारा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है, जहाँ पे बच्चे के अंदर जो उत्क्रमीय आपकी जो इरिवर्सिबिलिटी का प्रोसेस होता है वो बच्चा समझ नहीं पाता है। आइए चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पियाजे के अनुसार एक आठ वर्ष का बालक कर सकता है। पियाजे के अनुसार एक आठ वर्ष का बालक क्या करेगा? तो देखिए जो सात से ग्यारह वाली स्टेज होती है वो आपकी कौन सी होती है, वो कंक्रीट वाली होती है। और कंक्रीट वाले में बच्चा आपका बात करें तो बच्चे के अंदर सीरियलाइजेशन आ जाता है, बच्चा आपके रीजनिंग करना जान जाता है, बच्चे को कंजर्वेशन का ज्ञान आ जाता है, बच्चा धारणाओं को समझने लगता है। तो इस प्रकार से बच्चे के अंदर जो भी कमियां होती हैं प्री ऑपरेशन वाले में, वो सारी कमियां यहाँ पे दूर हो जाती हैं। तो यहाँ पे ऑप्शंस में दिया हुआ है कि बच्चा संरक्षणात्मक समस्याएं सीखता है, यानी कि लर्निंग कंजर्वेशनल प्रॉब्लम यहाँ पे बच्चा शुरू कर देता है। उसके बाद में है कि बच्चा अमूर्त नियम, तो देखो जाहिर सी बात है यहाँ पे अमूर्त आ गया तो ऑब्वियस सी बात है ये फॉर्मल स्टेज गया, इसे हम पहले ही हटा देते हैं। समस्या पे परिकल्पना रूप से सोचने लगता है, हाइपोथेटिकल अगर हम बात कर रहे हैं, कॉन्सेप्चुअल रूप से सोचने लगता है, तो जाहिर सी बात है ये भी आपका फॉर्मल में होता है, ये भी हट जाएगा। और उच्च स्तरीय समस्याओं को हल करना ये भी आपकी फॉर्मल में होता है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर जाएगा वो जाएगा संरचनात्मक समस्या सीखना, यानी कि कंजर्वेशन के प्रॉब्लम को वो सीखना शुरू कर देता है। तो देखिए अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है, आपने अगर वीडियो एक बार देख ली है जो मैंने आ, कराई है, चैनल पे पड़ी हुई है, अगर आप उस वीडियो को देख करके अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करके इस प्रश्न को करना शुरू करेंगे ना, तो आपके लिए चीज़ें काफ़ी ईजी हो जाएंगी। पर अगर आपका तो ऐसे में पता है एलिमिनेशन प्रोसेस भी आप यूज़ कर सकते हो। तो कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं कॉन्सेप्ट के लिए वीडियो लेकर चल रही हूँ। बट लोगों की डिमांड होती है कि नहीं नहीं क्विज कराइए, तो चलिए मैं एक क्विज भी लेकर आ गई बाई हुक एंड क्रुक। अब यहाँ पे बात कर रहे हैं कि वर्गीकरण की योग्यता का विकास होता है, तो अभी जस्ट इससे पहले हमने डिस्कस किया है कि ये जो वर्गीकरण की योग्यता का विकास होता है ये कौन सी अवस्था में होता है, ये आपका कॉन्क्रीट वाले में होता है। तो सेंसरी में बच्चा सेंस मोटर ऑर्गन से सीखता है, रॉन्ग। प्री ऑपरेशनल में तो कमियां ही होती है। कॉन्क्रीट अभी जस्ट हमने यहाँ पे सीखा है तो कॉन्क्रीट जाएगा, और उपयुक्त वाले का तो कोई यहाँ पे बात ही नहीं बचती है। तो इस तरह से जो वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन, सीरियलाइजेशन, ये सारे जो प्रोसेस होते हैं ये बच्चा स्टार्ट कर देता है हमारी कौन सी अवस्था में, कॉन्क्रीट वाले में। चलिए आइए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देता है कि जीन पियाजे के सिद्धांत में क्रमबद्धता किस संदर्भ में प्रयोग हुआ है, सीरियलाइजेशन किस संदर्भ में प्रयोग हुआ है, यहाँ पे पूछ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है अगर हम बात करते हैं हमारे सीरियलाइजेशन की, तो सीरियलाइजेशन का मतलब क्या होता है? देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है वस्तु को किसी आयाम जैसे कि लंबाई पे आधारित क्रम देना, और वैसे यहाँ पे ऑलरेडी अंडरलाइन है तो आप तो ऑलरेडी चेप लोगे ही, लेकिन अगर मैं समझाने की बात करूँ तो सीरियलाइजेशन का मतलब ही होता है कि सीरीज में लगाना। तो सीरीज में है तो छोटे से बड़ा या बड़े से छोटा या उसके मतलब, अ, साइज के आधार पे ही होता है। तो दूसरों का परिप्रेक्ष्य लेने की क्षमता, तो ऑब्वियस सी बात है ये क्रमबद्धता तो नहीं शो कर रही है। चिंतन का वर्णनात्मक रूप जिसे कहानी कथन में होता है, स्टोरी टेलिंग ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे सीरियलाइजेशन स्टोरी टेलिंग में तो होता नहीं है कि कहानी को खंड में तोड़ करके लगाया जाता है। उसके बाद the ability to spatial map place like one's school, अपने स्कूल का मानिए, अ, स्थानिकीय मानचित्रण करने की क्षमता, तो जाहिर सी बात है यहाँ पे बच्चा सीरियलाइजेशन कोई प्रो-, जैसा कोई प्रोसेस नहीं कर रहा है, तो इसका राइट आंसर जाएगा हमारा आंसर नंबर वन, वस्तु को किसी एक आयाम जैसे लंबाई आधारित क्रम में लगाना। देखिए ये जो सारे क्वेश्चंस है ना आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में दिखे ही जाएँगे, आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तभी इन क्वेश्चंस को मैं लेकर आई हूँ। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पियाजे के अनुसार बच्चा विकास के किस चरण में बच्चा संज्ञानात्मक क्षमता के रूप में प्रतिवर्ता की धारणा को, अवधारणा को दर्शाता है। प्रतिवर्ता यानी कि वही अभी जब हमने पहले बात करी थी जहाँ पे हमने बताया था कि बच्चा इरिवर्सिबिलिटी के प्रोसेस को नहीं जानता है कि पानी से बर्फ बनता है और बर्फ से पानी, तो वो वाली अवस्था जहाँ पे बच्चा इसको सीख लेता है तो सेंसरी मोटर अगेन फिर आपका वही सेंसेस से सीखना, प्री ऑपरेशनल में उसको ज्ञान होता ही नहीं है। तो इसका राइट आंसर हमारा जाएगा कंक्रीट ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है। और फॉर्मल जाहिर सी बात है बच्चा एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग शुरू कर देता है वहाँ पे। तो देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस तो आपको रिपीटेड ऐसे मिल रहे हैं जिनका आप एवं ही आंसर लगा सकते हैं। और अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वो ये कह रहा है कि अप्सा एक बच्ची है जिसका नाम है अप्सा, आलू को चिप्स के दिखाते हुए कहती है तितली। जीन पियाजे के अनुसार ये किस प्रकार का प्रत्यात्मक विचार किस अवस्था की विशेषता है? यानी कि बच्चा यहाँ पे क्या कर रहा है, बच्चा यहाँ पे आलू को देख रहा है और आलू को देखने के बाद बच्चा क्या बोलता है, तितली। यानी कि आलू एक निर्जीव चीज है और निर्जीव को वो एक सजीव की तरह ट्रीट कर रहा है। तो जो ये आपका निर्जीव को सजीव की तरह ट्रीट करने वाला होता है उसे एनिमिज्म कहते हैं। एनिमिज्म में बच्चा क्या करता है, जीववाद करता है। जीववाद यानी कि निर्जीव वस्तु को सजीव समझना, ये मैंने चैप्टर में अच्छे से डिस्कस किया है। तो ये वाली जो आपकी अवस्था होती है, सॉरी एक मिनट, ये just a minute, just a minute, पेन ही हमारी खो गई, पेन खो गई तो पेन के बिना तो मेरे लिए कुछ भी पॉसिबल नहीं होगा। एक मिनट आप मुझे दीजिए, मैं पेन को ऑलरेडी स्टार्ट कर लूँ। सारी स्क्रीन स्क्रीन देख लो मेरी इसी बहाने, है ना। कितना कितना मैं आप लोग के लिए करती रहती हूँ कि यार आपको क्वेश्चन मिल जाए, बट आपका ना लाइक सब्सक्राइब नहीं आता। देखो मैं रात के ग्यारह बजे स्क्रीन दिख रही होगी कि यहाँ पे शांतिपूर्वक, अब देखो मुझे मिल ही नहीं रहा है कौन सा मेरा सॉफ्टवेयर था। जस्ट अभी मैं कितने दिन से ध्यान लगा के सोच रही थी कैसे कैसे क्या करूँ, और उसके बाद मुझे ये सॉफ्टवेयर मिला ड्रॉ ऑन your screen करके, और उसके बाद से मैंने इस सॉफ्टवेयर का यूज़ करना शुरू किया है। चलो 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 चलो, finally I got it back. Screen recording ना रुक जाए मेरी। चलिए चलिए चलिए, सब कुछ सही हो गया। बस बस सॉरी, आपका थोड़ा सा मतलब खेद था हमारे इस कारण के लिए। तो देखो एनिमिज्म वाली बात जो बच्चा करना शुरू कर देता है वो कौन सी अवस्था होती है, वो हमारे बच्चे की स्क्रीन सामने आ जाए पूरी। अरे बड़ी दिक्कत हो जा रही है, मैं इसलिए मैं क्या ही बताऊँ आपको, पर आप मेरी दिक्कत कहाँ समझोगे। चलो, तो एनिमिज्म वाली जो अवस्था होती है वो आपकी प्री ऑपरेशनल स्टेज में होती है। तो इस प्रकार से आपका जो ये आंसर जाएगा, आंसर बी, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, ये इसका करेक्ट आंसर जाएगा, क्योंकि कंक्रीट में बच्चा समझने लगा कि ये चिप्स है, ये आलू है, ये तितली नहीं है। फॉर्मल में ऑब्वियस सी बात है उससे बड़ी अवस्था है तो बच्चे का ज्ञान काफ़ी खुल जाएगा। और सेंसरी मोटर में अगेन वही आपका सेंसेस के थ्रू करेगा तो बच्चा क्या ही कितना कुछ कर पाएगा। चलिए आइए हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो किसके बारे में बात कर लेते हैं हम, चलिए उसको देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा बात कर रहा है कि जीन पियाजे ने प्रतिपादित किया है कि जो बच्चे की सोचने की प्रक्रिया है वयस्कों से, यानी कि जो जीन पियाजे के अकॉर्डिंग जो एडल्ट्स हैं और जो बच्चे हैं, नॉट डिफरेंट फ्रॉम, यानी कि बच्चों की सोच हमसे अलग नहीं होती। जाहिर सी बात है जो हम सोचते हैं वो भी बच्चे ही सोचते हैं। क्वालिटेटिव डिफरेंट फ्रॉम, ऑब्वियस सी बात है कि देखिए हम अगर कोई समस्या है तो जितना क्वालिटेटिव हम सोच सकते हैं बच्चा उतना क्वालिटेटिव नहीं सोच सकता है, तो ये तो करेक्ट जाएगा। क्वांटिटेटिव या सोच को आप नाप कैसे समझते हो, और ऑब्वियस सी बात है जब क्वाइट सिमिलर तो नहीं, हमारी और उनकी सोच सेम ही होती है, बट क्वालिटेटिव रूप से डिफरेंस होती है। और एक प्रश्न का एक ही आंसर आपका सही जाएगा, तो इसका जाएगा कि गुणात्मक रूप से भिन्न होती है। चलिए हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, चलिए हम देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि जीन पियाजे के सिद्धांत में एक समय में किसी एक वस्तु पर ध्यान देने की जो प्रवृत्ति है उसे क्या कहते हैं। तो जाहिर सी बात है किसी एक वस्तु पर एक समय पर ध्यान देने की व्यवस्था तो केंद्रीकरण कहलाती है। और यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपका केंद्रीयता, इरिवर्सिबिलिटी, इकोसेंट्रिज्म और एनिमिज्म। तो यहाँ पे आंसर इसका चला जाएगा केंद्रता। ओके, बाकी सारे ऑब्वियस सी बातें कट ही जाएँगे, उसमें कुछ सोचना विचारना है ही नहीं। तो चलिए अब हम मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कुछ कुछ क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, आप हमें कमेंट करके बताइए कि क्वेश्चन का लेवल आपको कैसा लगा और कितनी हेल्पफुल थी आपके लिए ये क्लास हमारी। उसके बाद अगेन आपका एक क्वेश्चन है, ये आपका है मैच करने वाला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान पियाजे के संज्ञानात्मक चरण और उसको परिभाषित करने वाली विशेषता को सही ढंग से दर्शाता है। तो पहला है मतलब उनके जो सन, जो भी उन्होंने दिया है थॉट्स अपने और कौन से स्टेज के लिए दिया है, तो कौन सा कर्म सही है। यहाँ पे दिया हुआ है अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था केंद्रीकरण, सेंट्रलाइजेशन, यानी ये आपका बच्चे का होता है प्री ऑपरेशनल स्टेज में, तो ये आपका गलत जाएगा। फिर आपका कह रहा है सेंसरी मोटर सिम्बियोलिक थॉट, ये भी आपका गलत चला जाएगा यहाँ पे। फिर उसके बाद में ये आपका कह रहा है कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और डिफर्ड लिमिटेशंस, ऑब्वियस सी बात है ये भी गलत जाएगा। प्री ऑपरेशनल स्टेज और जीववाद, तो जाहिर सी बात है अभी जस्ट इससे पहले क्वेश्चन हमने किया है तो इसका ये वाला राइट आंसर आपका जाएगा। कुछ कुछ क्वेश्चन दिमाग लगाने वाले होते हैं, उसमें दिमाग लगाना ही पड़ेगा आपको। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और शायद ये भी हमारा मैचिंग वाला ही क्वेश्चन है और I think ये हमारा लास्ट क्वेश्चन रहेगा हमारी इस वीडियो का। तो चलिए हमारे लास्ट क्वेश्चन की तरफ हम मूव ऑन करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो पेन आ जाए तब मैं बताती हूँ लास्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है। और लास्ट क्वेश्चन जो पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा पियाजे द्वारा दिया गया चरण और विशेषता का सही युग्म है। यानी कि फॉर्मल ऑपरेशनल में बच्चा हाइपोथेटिकल डिडक्टिव रीजनिंग शो करता है, सेंसरी मोटर में सिंबॉलिक थिंकिंग यूज करता है, प्री ऑपरेशनल में कंजर्वेशन करता है और कंक्रीट में अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग। तो देखो कंक्रीट में अब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग तो कतई नहीं करेगा बच्चा। प्री ऑपरेशनल में बच्चे के अंदर कमियां होती हैं तो वो कहाँ से कंजर्वेशन सीख जाएगा। सिंबॉलिक में आपका बच्चा शुरू करता है सीखना आपके प्री ऑपरेशनल में, तो सेंसरी मोटर में तो बच्चा सिर्फ और सिर्फ सेंस ऑर्गन्स का यूज़ कर रहा है, ये भी गलत। तो इस तरह से इसका ये आंसर सही जाएगा, ये एलिमिनेशन प्रोसेस से सही जाएगा और देखा जाए तो लॉजिकली भी आपका यही जो आंसर है ये सही है। फिर से मेरी स्क्रीन गायब हुई। तो चलिए आज की जो हमारी वीडियो है उसे हम यहीं पे पॉज करते हैं। कैसी लगी है ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए नमस्कार, हर हर महादेव।